हलो गाइज यह वाचिंग सीरियल से आपा स्टार प्लस पर टेलिकार्स्ट होने वाला टीवी सीरियल यह रिष्टा क्या कहलाता है के ओन्गोइं ट्रैक में चल रही है भाई अक्षुरा के पूर्थडे की शांदार तयारी जिसके पीछे दो लोग में है पहले है मनेश तो द करने के लिए अभीरा बहुत ही खास इंतिजाम करना चाहती है जो एकदम परफेक्ट हो लेकिन पहला जटकार तो रूही को यहां पर अभीरा के कमरे में उसकी मां के पोस्टर को देखने के बाद मिला है एस पर दसोर्स की मां ने तो अभीरा यहां पर जितनी जादा अपसेट और डिप्रेस होने वाली है क्योंकि कहीं न कहीं रूही को ऐसा लगता है कि उसकी लाइफ में जो भी जिससे भी वो प्यार करती थी जो उसके करीब था वो सब कुछ उससे दूर चले गए सिर्फ और सिर्फ अक्षरा मासी की वज़े से और इसी नफरत में यहां पर अक्षरा का फोटो तो भाड़ी देगी रूही लेकिन दूसरे ही पर जैसे ही वो अपने घर बी नानू के पास जाए कि उसे वहां पर भी एक तगड़ा शौक मिलने वाला है जी हां श्यो की कहानी में आगे आप देखेंगे कि रूही अपना सुद बुद खोकर के जैस अपकमिंग क्रेक में आप देखेंगे कि बिना किसी को कुछ कहे चुप चाप निकल कर वहां से आजाएगी रूही और सड़क पर एकडम बेसुद हो करके चलेगी वो तो भला हो अर्मान का कि लास मोमेंट पर आकर वो रूही को एक्सिडेंट करने से बचा लेता है लेकिन उसके बार अक्शरा की तरह ही यहां पर एक पर फिर से सब की कहानी पेरलल होने वाली है यानिकि अर्मान पहले तो अभीरा को सहारा दे रहा था लेकिन इस वार्व रूही के लिए बैकंसर्ण होगा उसे भी लगाएगा गले और उसको समझाएगा उसकी परिशानी भी बैती को क्या रूही प्यार समझ बैटे की देखना होगा काफ़ इंट्रोस्टिंग फिलाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक शेयर करना ना पूले